Hello friends, Suniti Designs में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं hoodie में से तीन जोड़ी मोजे बनाना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये हमने hoodie ली है और इस तरह से हमें पैर रख के मार्क कर लेना है। पैर का, जिस पैर का आप मोज़ा बनाते हो उसी पैर का नाप लेना है। तो हम आधा इंच और ले लेंगे इसके बराबर से मार्जिन के लिए। अब हम इसको कट कर लेंगे और इसको रख के हमें मार्क करके निकालना है, यहाँ से कट कर लेना है। तो अब हम इसको कट कर लेंगे। ये हमारे दोनों पैरों के निकल गए। अब इसका नाप लेंगे तो यहाँ से आया है हमारा टेन इंच। अब हम स्लीव्स में से कट करेंगे तो यहाँ से भी हमें टेन इंच कट करना है ऊपर के लिए। टेन इंच पे हमने मार्क कर लिया है इस तरह से। अब हम पैर का नाप लेंगे पहले, तो यहाँ से आया है हमारा पाँच इंच, एक इंच मार्जिन का ऐड करेंगे तो यहाँ हो जाएगा सिक्स इंच। तो सिक्स इंच का आधा लेंगे, मतलब यहाँ हम लगाएंगे थ्री इंच पे, तीन इंच पे निशान। तो हमने निशान लगा लिए। अब हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ से पाँच इंच लेंगे और एक इंच अंदर की साइड लेंगे। इस तरह से राउंड करते हुए और इसको कट कर लेंगे। तो ये भी हमारे दो पैरों के बन गए। और ये हम पट्टी लेंगे ऊपर लगाने के लिए। अब हम दूसरा निकालेंगे, दूसरी जोड़ी निकालेंगे तो हम इसको रख के कट करेंगे। इस तरह से हम इसको भी कट कर लेंगे। अब हम इसको स्टिच कर लेंगे बैक से, सीधा कर लिया। अब हम इसके ऊपर से पट्टी लगाएंगे तो यहाँ से हमें बैक में जो सिलाई से सिलाई मिला के पट्टी लगानी है। यहाँ से भी हम पिनअप कर लेंगे बैक में और एक सेंटर में पिन लगाएंगे। यहाँ से बॉर्डर को हमें खींच के लेना है। इस तरह से हम चारों तरफ पिन लगा के और इसके ऊपर से स्टिच कर लेंगे।
तो हमने ये दोनों जोड़ी इसी तरह से सेम तैयार कर लिए। अब हम इस पर अटैच करेंगे। तो हम अटैच किस तरह से करेंगे, यहाँ पे बीच में पहले निशान लगाएँगे सेंटर में, दोनों साइड आगे और पीछे, और निशान के पास सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इस तरह से हम पिनअप कर लेंगे। अब हम इसको स्टिच कर लेंगे चारों तरफ से। तो स्टिच हमने कर लिया है। इसी तरह से हमने चारों मोज़ों को स्टिच कर लिया है। अब हम इसको पहन के दिखाएंगे। बहुत ही प्यारे मोज़े बन के रेडी हुए हैं। आप आराम से सर्दियों में घर में पहन सकते हैं। बहुत ही कंफर्टेबल बने हैं। और ये बचा हुआ पीस और है, इसमें से भी हम बनाएंगे। तो इसमें हम दस ग्यारह इंच लंबाई रखेंगे, दस इंच चौड़ाई रखेंगे और एक इस तरह से पीस कट कर लेंगे। तो हमने ये पीस कट कर लिया है। अब हमने ये कपड़ा लिया है, इस कपड़े के ऊपर रख के हमें कट कर लेना है। इसको यहाँ से हमने पाँच इंच लिया है, एक इंच अंदर से लिया है और इस तरह से राउंड में कट कर लेंगे। यहाँ से भी हल्का सा राउंड कर देंगे। अब इसके कपड़े को ऊपर इस तरह से स्टिच करेंगे। पहले पिनअप कर लेंगे, उसके बाद में हम सिलाई से स्टिच कर देंगे, सॉरी स्टिच कर देंगे। यहाँ से सिलाई करेंगे, छोटे छोटे से कट लगाएंगे। इसको फोल्ड करके और ऊपर से फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे। यहाँ से इसके चारों तरफ भी सिलाई लगा लेंगे और एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसको कट कर देंगे। यहाँ से स्टिच करेंगे और जूती हमारी बनके रेडी हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.